जी हां दोस्तों बात करेंगे अगस्थ महिने में निकली हुई रिक्रूट मेंट्स के बारे में जो वेकमसिस निकली हुए उनके बारे में पाँच सरकारी नोकरी हुए फोरा में तोटल मिला कि अगर में बात कुरू वेकमसिस की बम पर भरती है चिंतर हजार से ज्यादा पदोबे वेकेंसी निगली हुए जिसमें से 40 से 50 हजार पद ऐसे जहां पर खाली आपको apply करना है कोई exam नहीं होगा कुछ exams ऐसे हैं जहां पर fees भी आपको नहीं देनी खाली form feel करना है तो कैसे क्या apply करना है कुछ से exam से 12th class pass वाले 10th class pass वाले भी यहाप apply कर सकते है वो सारी list में आपको बताऊंगा इसके लावा सीधी भरती है 50,000 के आसपास जैसे कि मैं पहले बताया है आज से आवे दिनी start हो चुके है यहाँ पर इसके अलावा last date कर में बात करूँ mostly exams की last date है अगस्त के last week में तो अगस्त वाले recruitment यहाँ बता रहा हूँ अगस्त महीन में अगर आप यह वीडियो देख रहे है most important आप सभी के लिए यहाँ पर शुरू से लेके end तक यह वीडियो देखना था साथ ही साथ यहाँ पर आप सभी से request नए हो इस चैनल पर चैनल को सबस्क्राइब कर लीजे vacancies की भरमार यहाँ पर इस समय निकले हुई है जुलाई एगस्त के महीने में government job, सरकारी job पाने का सुनहरा मोकाब सभी लोगों के लिए number one vacancy है FCI यानि की Food Corporation of India की तरफ से यहाँ पर तीन तरह की vacancy है यह फूड इंस्पेक्टर, कलरक इन हेड़कौर्टर और फूड असिस्टेंट टोटल मिला के vacancy यहाँ पर 5850 vacancy होती है जैसे कि पूरा डिटेल यहाँ पर मैं बता रहा हूँ आपको उससे पहले मैं सबसे पहले आपको यहाँ पर इसका short brief information दे देता हूँ सबसे पहले यहाँ पर इध्यान रखना दोस्तों यह जो food inspector और color second grade और food assistant की vacancy निकली वी है तीन तरगी vacancy है जिसमे graduation मांगा गया है food inspector के लिए खाली इसके लावा color के लिए और assistant के लिए आपका 12th class होना अनिवारे है 12th class कर रखा है तो दोनों application आप form fill कर सकते हो इसके अलावा graduation अगर आपने कर रखा है तो तीनों आप मतलब form लगा सकते हो एक तरीके से एक form लगेगा लेकिन preference आपको देनी पड़ेगी तो वो तीनों आप यहाँ पर fill कर सकते हो age limit की बात करें 18-18 साल यहाँ पर इसमें मांगी गई है एक जुलाई 2022 को आप 18-18 साल के बीच में हो जाने चीए relaxation खाली और खाली SCST वालों को 5 साल और 3 साल यहाँ पर OBC वालों को है PWD वालों को भी याँ विकलांग श्रेणी वालों को भी relaxation दे रखा जनरल वालों को कोई relaxation नहीं है पुरा लिस्ट यहाँ पर दे रखी है photo signature जो भी करना है final submit करना है कैसे करना है वो सारा सब कुछ यहाँ पर tips and tricks दे रखी है नीचे instruction दे रखे comment box में आप comment करिए जो भी आपको doubts रहता है नाबाड की तरफ से vacancy निकली वी है national bank for agriculture and ruler development की तरफ से यह vacancy है assistant manager की post पर यहाँ पर यह vacancy निकली हुई है जो की साफ साफ उपर ही line में दे दिया गया है आपको 18 जुलाई 2022 से 7 अगस 2022 को आप यहाँ पर form फिल कर सकते हो cgrs.ibps.in पर जाके इसके अलाबा यहाँ पर date लिखी हुई है साथ सितंब 2022 phase 1 यानि की pre-exam होता है वो आपका रहेगा exam इसके लाबा यहाँ पर आप देख सकते हो किनकिन पर यह vacancy है general agriculture, fisheries में इसके लाबा यहाँ पर आप देख सकते हो जो भी finance, computer, information technology में develop management में तो इनके लिए qualification भी अलग-अलग मांगी गई है तो उससाब से आप यहाँ पर apply कीजिए जिस भी post के लिए आप suitable हो प्लस आपके पास में degree हो उस इसाब से आप यहाँ पर apply कीजिए निचे पुरा detail दे रखा है जैसे कि मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ यहाँ पर जो यह selection होगा उसमें यहाँ पर phase 1, phase 2 यहाँ पर यह एक तरीकी से exam conduct करवाए जाएगा यह असामनी qualification लिखे हुई है और यहाँ पर आप सभी को देख रहा है यहाँ पर age limit भी यहाँ पर यह दे रखिए 21-30 साल आपका मांग गया है और note earlier देन 27-29 जो भी है और यहाँ पर यह phase 1 का paper है और यह नीचे मेंस का paper है यह आप देख लीजिए तो अगर आप interest rate हो नीचे link दे रखा है वहाँ पर जाके आप apply कर सकते हो राजभासा के लिए आपको interview होगा द्यान रखना इसके लाबा HDFC recruitment notice 2022 पोस्ट कौन कौन सी है यह में यह आपको बताज़ता हूँ उससे पहले आप देख लीजिए हैं यहाँ पर यह जो लिखा हूँ है 12,780 पदों पर तो यह bumper vacation से निकलने वाली है HDFC के तरफ से MTS color पदों पर जिसमें नीचे different different response भी दे रखी है और यह phase wise निकलेगी पी यो जैसी की probationary officer में 1450 finance manager 1360 business development officer 1210 collector office, collection officer 330 assistant manager 550 IT में और IT manager 1360 manager risk analytics में 1570 और MTO sir color में आप देख सकते हो 2270 और 2660 total मिला के मैं बताऊँ है आपको आराम से 5000 के अबाओ यह vacancy हो जाती है तो एक तरीके से जो vacancy निकली हुई है इन सबी के लिए आप eligible हो अगर आपने graduation कर रखा है कुछ एक post ऐसी है जहाँ पे 10th और 12th भी मांग गया है जैसे कि MTS और color पाली post के लिए इसके अलाबा HDFC के तरब सी है जो निकली हुई है vacancy है HDFC carriers में जाके आप देख कर सकते हो इसके अलाबार पूरी details यहाँ पे निचे लिखे हुई है एक जुलाई 2022 को आप यहाँ पे 18-18 साल से ज्यादा नहीं होने चीए और 18-18 साल के बीच में आ जाने चीए relaxation वही same criteria सबका रहता है सभी vacancies में 5 साल और 3 साल वाला application fees 400 रुपे 300 रुपे के साथ में आप यहाँ पे fees दे सकते हो एक तरीके से form submit कर सकते हो 30 August 2022 नीचे लिखा हुआ है 30 August 2022 से पहले पहले आपको यह form apply करना रहेगा तभी आप यहाँ पे इसमें एक तरीके से form submit कर सकते हो तो यह vacancy भी यहाँ पे start हुई नहीं है लिंक एक्टिवेट हुआ नहीं है जब भी होता है सबसे पहले आपको इस चैनल के माद्यम से बता दिया जाएगा अभी अगली vacancy के तरफ चलते है ग्रामीन डाक से वक 2022 नोटिफिकेशन ओर्वीव में आपको बताता हूँ डेटेट 072022 करके यहाँ पे अगर आप भारत के किसी भी राज्य से बिलोंग करते हो आप यहाँ पे एपलाई कर सकते हो यहाँ पे स्टार्टिंस की सेलेरी यह पेकेज की और 100 रुपे फीस के साथ में आप ओनलाइन यहाँ पे 6882022 से 12882022 यहाँ साफ लिखा हुआ है नोटिफिकेशन रिलीज डेट है 6882022 और ओनलाइन स्टार्ट हो जाएंगे आपके 12882022 से और एपलाई ओनलाइन लाज्ट डेट आपकी 159222 तो यह भी यहाँ पे अगस्त महिने की वेकेंसी है ओनलाइन मोडिफिकेशन लाज्ट डेट भी 209222 रहेगी एग्जाम डेट रिजल्ट डेट जो भी होता है वो अपडेट सून करा लिखावा है तो यहाँ पे वो आपको फोर्म आप जब एपलाई कर दोगे उसके बाद में आपको बताए जाएगा तो बंपर वेकेंसी निकली हुई है पहले भी मैंने वीडियो बना रखा इसके उपर पोस्ट मास्टर की 6511 पोस्ट है जीडियस की 16 जा रहे है टेंटेटी वेकेंसी है दोस्तो ध्यान रखना इसमें फेर बदल हो सकता है इसके अलावा नीचे यहाँ पर मैं इसको एज लिमिट बता जेता हूँ 18-40 साल जेनरल केटेगरी लिए यहाँ पर देख सकते हो 1-1,2,2,2 तक 10th क्लास पास अगर आपने कर रखा है तो GDS की वेकेंसी आप एपलाई कर सकते हो और पोस्ट मास्टर के लिए आपको ग्रेजुशन होना आनिवारे है साफ साफ इसमें लिखा हुआ है और ये कंडिशन, टर्म एन कंडिशन नीचे फुल्फिल होनी चीए सेकेंडर एग्जामिनिशन, नोलेज ओफ साइकलिंग, साइकलिंग करना आना चीए इसके लावा कंप्यूटर ट्रेनिंग कोर्स होना चीए अगर आप पोस्ट मास्टर के लिए एपलाई कर रहे हो तो ये सारे सब कुछ यहाँ पर आप देख लेना इसके अलावा सेलेरी के अगर मैं बात करूँ 15,500 रुपे ब्रांच पोस्ट मास्टर यानि की बीपीम जीएस के अंडर जो भी आता है वो 15,500 की स्टार्टिंग सेलेरी रहेगे आपकी और पोस्ट मास्टर के लिए अगर मैं बात करूँ 3600 TAD अलाउंसे जो भी आपको वहतन बत्ते मिलते हैं वो मिला के आपको 30,000 के आसपास हो जाएंगे चलिए नेक्स्ट वेकेंसे के तरफ से आपे बात करते हैं Citizen Credit Cooperative Bank Limited As Scheduled Multi-State Bank तो Multi-State Bank का बैंक से आप समझ सकते हो सभी स्टेट के लिए आपे लोग eligible है और apply कर सकते हैं वेबसाइट लिंक ओपन होगी है आपकी 19-7-2022 को जो की हो चुकी है Citizen Credit Bank.com इसकी official website है Online Registration of Application Start यहाँ पर 19-7-2022 को हो चुके इसकी last date है 2-8-2022 पांच बजे शाम को 1 week before online test date यहाँ पर साफ लिखा हुआ है अगस्त में 2022 में आपका यहाँ एक्जाम होगा conduct इसके लावा probationary officer के post यहाँ पर निकली हुई है ध्यान रखना PO वाली post इसमें निकली हुई है 20-30 साल के बीच में अगर आप आते हो आप apply कर सकते हो इसके अलावा 36-2022 को आप 26 साल से उपर नहीं होने चीए और 20 साल से कम नहीं होने चीए यह लिखावा है इसके अलावा probationary officer के लिए आप देख सकते हो probationary associate यह दो तरे की वेकेंसी निकली हुई है syllabus नीचे दे रखा है कैसे आपको apply करना वो सारा सब कुछ link दे रखा है नीचे वहाँ पे भी जाके आप चेक कर सकते हो description box में आपको सारी link मिल जाएंगे धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए